और चलिए आगे बढ़ते हैं, रुक अगली खबर का करते हैं। आपको बता दें कि बुलंदशहर के अंदर दो बदमाशों का एनकाउंटर किया गया है। एक घटना में फरार बदमाशों का ये जो एनकाउंटर है वो पुलिस की तरफ से हुआ है। इस इन दो एनकाउंटर में आपको बता दें कि पचास हजार का इनामी बदमाश आशीष भी मुठभेड़ में ढेर कर दिया गया। इसी के साथ ये बड़ी अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां पर बुलंदशहर के अंदर दो बदमाशों का जो है वो एनकाउंटर पुलिस की तरफ से हुआ है। दूसरा बदमाश अब्दुल गोली लगने से गंभीर रूप से फिलहाल घायल है। बदमाश अब्दुल पर भी पचास हजार रुपए का इनाम था। दोनों ही पचास हजार रुपए के इनामी बदमाश जो कि मुठभेड़ में आपको बता दें कि पुलिस की तरफ से जिनका एनकाउंटर हुआ है। सी सी टी वी फुटेज भी इस पूरे मामले की सामने आई है। गंभीर हालत में फिलहाल दूसरा बदमाश अब्दुल भी है, जिनको रेफर किया गया है। मुठभेड़ के दौरान आपको बता दें कि पुलिस के दो सिपाही भी घायल हुए हैं। हेड कांस्टेबल सितम सिंह बदमाश की गोली लगने से घायल हुए हैं। बदमाशों से आपको बता दें कि आभूषण, असले और बाइक भी बरामद की गई है पुलिस की तरफ से। दिन दहाड़े सराफा को गोली मारकर दुकान में लूट की गई थी दोनों बदमाशों ने। और फिलहाल ये पुलिस की तरफ से मुठभेड़ में आपको बता दें कि दोनों बदमाशों का एनकाउंटर किया गया है, जिसमें से एक बदमाश की हालत फिलहाल गंभीर बनी हुई है, अस्पताल में इलाज इस समय जारी है। ये बड़ी अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं बुलंदशहर से। सी सी टी वी फुटेज में आप देख सकते हैं किस तरह से बंदूक तैनात यहां पर की गई है बदमाशों की तरफ से। ये ये वो पूरा मामला है जहां पर बंदूक के बल पर यहां पर लूट दोनों बदमाशों ने की थी। इसके बाद पुलिस की तरफ से मुठभेड़ हुई और एनकाउंटर दोनों बदमाशों का किया गया है।
में साढ़े दस बजे के लगभग एक आशीष नाम का एक अपराधी को लेकर आए थे पुलिस वाले। उसकी हालत सीरियस थी, उसके गोली लगी हुई थी छाती में। तो उसके बाद में यहाँ ट्रीटमेंट किया और फिर उसको रेफ़र कर दिया हायर सेंटर के लिए। रास्ते में जाकर उसकी मृत्यु हो गई, उसे फिर वापस ले आए। फिर इमरजेंसी में उसका जो है कागज़ वगैरह तैयार करके मोर्चरी में शिफ्ट कर दिया उसको। जो दो सिपाही घायल हुए, एक सिपाही और एक दरोगा घायल हुए थे, उनको जो है ट्रीटमेंट के बाद में उन्हें भेज दिया।
कुछ दिन पूर्व थाना कोतवाली नगर में एक घटना हुई थी, जिसमें कि दो लोगों ने एक ज्वेलरी शॉप में घुसकर फायरिंग करी थी और कुछ सामान लूट कर ले गए थे। इस घटना से संबंधित अभियुक्तों की गिरफ्तारी के लिए हमारी टीमें लगी हुई थी। इन दोनों अभियुक्त पर पचास पचास हज़ार रुपये का इनाम था और ये दोनों ही शातिर किस्म के अपराधी थे, जिनका पूर्व का भी लंबा चौड़ा आपराधिक इतिहास था। थाना कोतवाली नगर क्षेत्र में कल देर रात्रि एक मुठभेड़ हुई, जिसमें कि आशीष नाम का एक व्यक्ति घायल हुआ था और उसे उपचार के लिए भर्ती कराया गया और उपचार के दौरान बाद में फिर उसकी मृत्यु हो गई।